Quickias, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। 69 बीपीएससी का जो पेपर है वो 30 सितंबर को है और आज हम लोग 68 बीपीएससी में जो इतिहास के क्वेश्चन पूछे गए हैं प्री एग्जाम में, आज हम उनकी चर्चा करेंगे और यह देखने का प्रयास करेंगे कि प्री एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह के पैटर्न बदल के आए हैं। बहुत लंबे लंबे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो हमें डीपली जा कर के पढ़ाई करनी पड़ेगी और जब तक हम प्रीवियस ईयर के पेपर को अच्छे से अध्ययन नहीं करेंगे, एनालिसिस नहीं करेंगे, तो 69 बीपीएससी में हो सकता है धोखा खा जाए। क्यों? क्योंकि बीपीएससी ने पैटर्न बदला है, इसलिए हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम लोग इतिहास के क्वेश्चन को देखेंगे प्रीवियस ईयर के 68 के, कि वो क्वेश्चन किस तरह के पूछे गए हैं और कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं और कितने डीपली जा करके उन क्वेश्चन को आपसे पूछा गया है। तो हम लोग शुरू करते हैं क्वेश्चन की ओर कि कौन कौन से क्वेश्चन 68 बीपीएससी में आपसे पूछे गए हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है प्रथम बार संघर्ष के तरीके। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा गया है प्रथम बार संघर्ष के तरीकों के रूप में स्वदेशी और बहिष्कार किसके दौरान अपनाए गए? ठीक है, तो बंगाल विभाजन के समय। तो बंगाल विभाजन जब हुआ था तो स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था और पहली बार जो है एक संघर्ष के तौर के रूप में स्वदेशी और बहिष्कार को अपनाया गया। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये बीपीएससी 68 पूछा, पूछा गया है। तो हमें क्वेश्चन के पैटर्न को देखना बहुत जरूरी है। अगर इस तरह क्वेश्चन आए तो हमसे गलत ना होने पाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं बीपीएससी में। तो पहला अगला दूसरा क्वेश्चन है, 1906 में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भारत के लिए स्वराज्य का झंडा किसके द्वारा फहराया गया था? तो कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में और झंडा कौन फहराया गया? तो दादा भाई नेहरू के द्वारा। तो ये इसका मतलब ये हुआ, झंडा फहराने का मतलब ये हुआ कि कांग्रेस ने स्वराज्य अपना लक्ष्य कब बनाया? तो 1906 के अधिवेशन में यह कलकत्ता में हुआ था और इसके अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? दादा भाई नेहरू जी। तो ऐसे डीपली क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं आजकल, तो हमें डीपली पढ़ाई करने की ज़रूरत है, तभी हमारे क्वेश्चन ये सॉल्व होंगे, नहीं तो ये गलत हो जाएंगे। यहाँ कोई झंडा नहीं फहराया गया था, ये लक्ष्य रखा गया था। इसने क्वेश्चन में इस तरह क्वेश्चन आपसे पूछा ही है। ठीक है, तो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर देखने का मतलब यह है कि हमें बीपीएससी के लैंग्वेज को समझना है कि वो क्वेश्चन पूछता पूछ किस तरह से रहा है। ठीक है, फिर देखिए कितने बड़े बड़े क्वेश्चन हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राज्यों जैसे कश्मीर, निजाम, हैदराबाद के त्रावणकोर, त्रावणकोर केरल को कहते हैं, आदि जैसे भारतीय शासकों द्वारा शासित राज्यों में एक समानांतर आंदोलन शुरू किया गया था, उसका नाम क्या था? भारत के जितने देसी राजा थे वो अपने आप में एक समानांतर सरकार स्थापित करना चाहते थे, ब्रिटिश सरकार से थोड़ा अलग। तो उस आंदोलन का नाम क्या था?
प्रजामंडल आंदोलन नाम था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन डीपली आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आप पहले यही आप निशान लगाएंगे कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, सही है या सही नहीं है, क्योंकि इसी में बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन गलत होते हैं। तो इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख करके हमें भाषा को समझना चाहिए। तो इसमें कौन सा सही नहीं है ये पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है, चौरी चौरा कांड के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन से हाथ खींच लिया था, बिल्कुल सही, ये सही है, ठीक है। दूसरा है, गांधी जी ने अपना पहला प्रमुख सार्वजनिक भाषण बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में दिया था 1916 में, ये भी बिल्कुल सही है। 1921 में महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया गया था, ऐसा कोई घटना नहीं हुई थी, तो याद रखिएगा इसका आंसर हो जाएगा सी, यही गलत है। तो आप याद रखिएगा ऐसे ही इतने आप देख सकते हैं कितने बड़े-बड़े ऑप्शन बना करके आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए हमें क्वेश्चन को इस तरह देखना जरूरी है जिससे हम अपनी पढ़ाई और डीपली जा करके कर सकें और क्वेश्चन अगर आए तो गलत ना होने पाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब्दुल, अबुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा किस पत्रिका को संपादित किया गया था? तो याद रखिएगा अबुल कलाम आज़ाद का जन्म मक्का में हुआ था और ये कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक अध्यक्ष थे और इनका जो पत्रिका थी उसका नाम था अल हिलाल और एक पत्रिका और थी अल बिलाग, अल हिलाल अल बिलाग, दो पत्रिका थी किसकी? अबुल कलाम आज़ाद की। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ये क्वेश्चन पूछा गया है बीपीएससी 68 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं शताब्दी के अंत में इतिहास के अध्ययन ने भारत में राष्ट्रीयता की भावना पैदा करने में किस प्रकार मदद किया? 19वीं शताब्दी के अंतिम समय में जब कांग्रेस की स्थापना हुई उसके बाद जो है भारत में राष्ट्रीयता की भावना पैदा हुई किस प्रकार से? तो पहला ऑप्शन है इतिहास की पुनर्व्याख्या करके और अंग्रेजों द्वारा भारतीयों को पिछड़ा, आदिम और खुद पर शासन करने में असमर्थ के रूप में चित्रित करने के खंडन के लिए। तो हमारे इतिहासकारों ने इसका खंडन किया, ये बिल्कुल सही है। दूसरा है भारत के गौरवशाली अतीत के बारे में लिखकर और लोगों से उनकी उपलब्धियों पर गर्व करने का आग्रह किया गया, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसका आंसर ये भी मतलब बी भी सही है। तीसरा क्या कह रहा है कि ब्रिटिश शासन के तहत दयनीय स्थितियों को बदलने और संघर्ष करने के लिए लोगों से आग्रह करने के लिए, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। इन तीनों कारणों के द्वारा हमारे देश में याद रखिएगा, राष्ट्रीयता की भावना पैदा की गई थी लोगों में। तो इतिहास के अध्ययन से हमने बहुत कुछ सीखा और लोगों में राष्ट्रीय भावना को पैदा करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। अब देखिए आप ऑप्शन देखिए, इतने बड़े बड़े क्वेश्चन अगर आपसे पूछे जा रहे हैं, ऑप्शन इतने बड़े बड़े हैं, तो इसका मतलब है ऐसे क्वेश्चन आईएएस में पूछे जाते हैं, ठीक है, और उसको पैटर्न को बीपीएससी ने पकड़ा है, तो इसका मतलब है कि हमें भी अपने आप के पैटर्न, पढ़ाई के पैटर्न को बदलना पड़ेगा। ऐसे ही क्वेश्चन आजकल एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे आगे भी, तो हमें अपनी पढ़ाई के पैटर्न में बदलाव लाने की जरूरत है। नेक्स्ट है, नगरों में असहयोग आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ भी क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो पहले हम यही देखेंगे। तो याद रखिएगा, ये क्या कह रहा है कि असहयोग आंदोलन गांव में भी हुआ था, शहरों में भी हुआ था। तो नगरों की बात पूछा जा रहा है कि नगरों में असहयोग आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। पहला ऑप्शन है, आंदोलन में केवल उच्च जातियों और अमीरों ने भाग लिया था, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरा, मद्रास की जस्टिस पार्टी द्वारा भी काउंसिल के चुनाव का बहिष्कार किया गया था, ठीक है। और तीसरा है, याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, और तीसरा है, हजारों छात्रों ने सरकारी नियंत्रण वाले स्कूलों को छोड़ दिया और अध्यापकों और शिक्षकों ने इस्तीफा दे दिया, वकीलों ने अपनी प्रैक्टिस छोड़ दी। ये तो सही है, लेकिन ये दोनों गलत है, ठीक है। पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा नहीं है, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक, केवल एक और दो, ये दोनों नहीं होगा, केवल यही सही है। असहयोग आंदोलन में यही काम हुआ था नगरों में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अब आप देखिए क्वेश्चन के लेवल को देखिए, तीन बड़े बड़े ऑप्शन बनाए गए हैं, इसके बाद फिर दिया गया है चार ऑप्शन अलग से दिए गए हैं, पांच ऑप्शन अलग से दिए गए हैं और पूछा गया है इनमें से कौन सा सही नहीं है। तो ऐसे स्ट्रेटजी के साथ जब हम पढ़ाई करेंगे तभी हमारे क्वेश्चन सही होंगे इतिहास के, नहीं तो सही क्वेश्चन नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इनको अच्छे से देखने की जरूरत है। नेक्स्ट है एक सन्यासी। आप देखिए ऑप्शन कितना छोटा है लेकिन क्वेश्चन कितना बड़ा बनाया गया है। क्वेश्चन आप देखिए, एक सन्यासी जो किसी में एक गिरमिटिया मजदूर के रूप में काम करने के बाद उस जिले में अपनी पीठ पर तुलसीदास रामायण की एक प्रति लेकर आया था, जिसमें वह ग्रामीण श्रोताओं को छंद सुनाता था, या किसान नेता का जिक्र किया गया, वो नेता कौन था? गिरमिटिया मजदूर किसे कहते हैं? तो हमारे देश के, के मजदूरों को अंग्रेज क्या करते थे, दूसरे देशों में भेजते थे गन्ने खेती कराने के लिए, चाय खेती कराने के लिए। तो उसमें एक किसान नेता को भेजा गया था और वो थे बाबा रामचंद्र। बाबा रामचंद्र जो है ये उत्तर प्रदेश के अवध के क्षेत्र के किसान नेता थे और लखनऊ, बाराबंकी, फैजाबाद, अंबेडकर नगर के क्षेत्र में, बहराइच के क्षेत्र में ये आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका इन्होंने निभाई थी। ये तुलसीदास की रामायण को अपने साथ रखते थे और गांव-गांव में लोगों को जाके उसका छंद सुनाते थे और लोगों को प्रेरित करते थे धार्मिकता की ओर और साथ में आंदोलन लड़ने के लिए। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इतने डीपली जाके क्वेश्चन पूछा गया है, इसका मतलब है कि हमें किताब अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत है। अभी भी आपके पास टाइम है, इतिहास को खूब अच्छे से पढ़िए और हमारे चैनल द्वारा लगातार आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कराया जा रहा है, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना 1932 में किसके द्वारा की गई थी? तो आपको लगेगा बी आर अंबेडकर होंगे, क्योंकि हरिजनों के उत्थान के लिए उन्होंने ही नहीं काम किया था, उनके अलावा बहुत लोगों ने काम किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। और महात्मा गांधी ने ही दलित वर्ग को हरिजन शब्द से संबोधित किया था, तो उन्हें, उन्होंने 1932 में ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना की थी महात्मा गांधी ने। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 फरवरी 1947 को प्रधानमंत्री एटली, ये प्रधानमंत्री एटली किसके हैं? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, वहाँ की लेबर पार्टी के प्रधानमंत्री थे, ने भारत में भारत, भारत से ब्रिटिश शासन को कब तक वापस लेने की घोषणा की थी? तो एटली जो है ब्रिटिश प्रधानमंत्री, इन्होंने ब्रिटेन के संसद में ये घोषणा किया था कब? 20 फरवरी 1947 को, और कहा था कि हम भारत से पूरी तरह से वापस कब जाएंगे? 30 जून 1948 को। यहाँ जून 1948 बीपीएससी ने ऑप्शन दिया था, लेकिन यह होगा 30 जून 1948 तक हम भारत से पूरी तरह से वापस हो जाएंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना बिहार में किसने की थी? तो स्वराज दल की स्थापना बिहार में किसने की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह ने। और स्वराज पार्टी की स्थापना सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने 1 जनवरी 1923 में किया था इलाहाबाद में। और बिहार में स्वराज दल की स्थापना श्री कृष्ण सिंह ने किया था फरवरी उन्नीस सौ जो है तेईस में। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार के लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ सरकार के विरुद्ध किस कर का विरोध करने का विकल्प चुना था? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। तो चौकीदारी कर को चुना था और यहाँ चौकीदारी किसी ऑप्शन में नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ई। तो याद रखिएगा, असहयोग आंदोलन के दौरान, नमक सत्याग्रह के दौरान नमक के साथ साथ बिहार में चौकीदारी कर को चुना गया था, तो इसमें तीनों ऑप्शन नहीं होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ई। तो चौकीदारी कर बिहार में विरोध किया गया था और इसका मांग किसने किया था विरोध करने के लिए? राजेंद्र प्रसाद ने। तो गांधी ने पहले अनुमति नहीं दिया, लेकिन बाद में अनुमति दे दिया था, तो इसका आंसर है ई। नेक्स्ट है, श्री कृष्ण सिंह द्वारा गठित बिहार की निर्वाचित सरकार ने फरवरी 1928 में किस कारण से इस्तीफा दे दिया था? ये क्वेश्चन मैंने पे चर्चा भी किया था। किस कारण से इस्तीफा दिया था? तो राजनीतिक कैदियों को छोड़ने के कारण। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। तो उन्नीस सौ अड़तीस सैंतीस में जब चुनाव हुआ था तो श्री कृष्ण सिंह ही उसके मुख्यमंत्री थे, ये भी याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, किसने चंपारण सत्याग्रह के दौरान बिहार में गांधी जी की जान बचाई थी? तो ये थे बतख मियाँ। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और इसी क्वेश्चन में बिहार में बहुत सारे बच्चों को डरा दिया और ये क्वेश्चन जब पूछा गया तो बहुत सारे बच्चों का गलत हुआ, क्योंकि ये क्वेश्चन कभी उन लोगों ने पढ़ा ही नहीं था। तो ये बहुत कम लोग जानते थे, जो वहाँ के चंपारण के आसपास के लोग हैं वही इसको जानते थे, नहीं तो वो भी नहीं जानते थे। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की थी? तो असहयोग आंदोलन के समय बिहार में किसान नेता कौन थे? ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये है स्वामी विद्यानंद। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में गंगा के दक्षिणी क्षेत्र को क्या कहा जाता था? तो याद रखिएगा, जो बिहार में, याद रखिएगा बिहार का जो क्षेत्र है, खासकर प्राचीन काल में गंगा के दक्षिणी क्षेत्र में क्या कहा जाता था? तो उसे कहते थे मगध। तो इसका आंसर हो जाएगा ई। इसमें मगध ऑप्शन नहीं है, तो मगध कहा जाता था गंगा के दक्षिणी वाले क्षेत्र को। तो यहाँ इसका आंसर कोई नहीं होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट है, दूसरी शताब्दी के आसपास रचित संस्कृत के शिलालेख के अनुसार सुदर्शन झील एक कृत्रिम जलाशय की मरम्मत किसने कराई थी? तो सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया था। सुदर्शन झील का नाम निर्माण गुजरात के सौराष्ट्र में। इसकी पहली बार मरम्मत अशोक ने कराई थी, फिर रुद्रदामन ने कराई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन रुद्रदामन है, तो रुद्रदामन ने कराई थी और बाद में गुप्त राजा स्कंद गुप्त ने भी कराई थी। ठीक है, तो इसका यहाँ आंसर रुद्रदामन हो जाएगा। और इसने संस्कृत शिलालेख, तो इसके जो रुद्रदामन है इसके अभिलेख का नाम है जूनागढ़ अभिलेख। और जूनागढ़ जो अभिलेख है ये भारत का पहला संस्कृत में लिखा गया शिलालेख है या अभिलेख है, पत्थर पे लिखा गया है। उसी से पता चलता है कि सुदर्शन झील की मरम्मत रुद्रदामन ने कराई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। लेकिन इस सुदर्शन झील का निर्माण किसने कराया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया था। नेक्स्ट है, झांसी के पास देवगढ़ का मंदिर और इलाहाबाद के पास गढ़वा मंदिर में बनी मूर्तियां किस काल से के लिए अवशेष, महत्वपूर्ण अवशेष हैं? ये गुप्त काल के लिए हैं, क्योंकि गुप्त काल में ही पहली बार मंदिर निर्माण की शुरुआत हुई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, इस सब बीपीएससी में क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप देखिए कितने क्वेश्चन बीपीएससी में आए हैं हिस्ट्री से, तो चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन आए हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस युद्ध में मुख्य मुख्य विधियों का उल्लेख नहीं किया गया है? मतलब इसमें कौन सा है जो मैच नहीं कर रहा है? पहला जो ऑप्शन है वो है आपका पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, बिल्कुल सही। पानीपत का द्वितीय युद्ध टीपू सुल्तान और मराठा के बीच में नहीं हुआ था, ये अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के दौरान मुकद्दम या चौधरी पद का इस्तेमाल किन के लिए किया जाता था? तो दिल्ली सल्तनत में जो जमींदार होते हैं, गांव के सरपंच होते थे, उन्हीं को मुकद्दम या चौधरी कहा जाता था। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तबकात ए अकबरी, जिसे कभी-कभी अबुल फजल के अकबरनामा से अधिक विश्वसनीय माना जाता है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो तकबात, तबकात ए अकबरी ये किसने लिखा है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, निजामुद्दीन अहमद ने लिखा है। ये भी अकबर के दरबार में बैठते थे और हमेशा अकबर का विरोध करते थे। ठीक है, तो और अकबरनामा कौन लिखा था? तो वो जो है अबुल फजल ने लिखा था। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा ए। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं अबुल फजल के अकबरनामा। तो तबकात अकबरी में अकबर की खूब बुराई किया है निजामुद्दीन अहमद ने, और उनके बगल में ही बैठते थे लेकिन फिर भी उनकी बुराई किया है। ठीक है, और अकबर को हमेशा जो है वो हर बात के लिए टोकते भी थे निजामुद्दीन अहमद। नेक्स्ट है, इनमें से किस प्रसिद्ध शासक ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के पास नागलापुर की एक उप नगरीय बस्ती की स्थापना की थी? तो कृष्णदेव राय ने। कृष्णदेव राय ने विजयनगर में नागलापुर नामक एक नगर बसाया था अपनी माता के नाम पर। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन बीपीएससी में पूछे गए हैं। नेक्स्ट है, 1940 में पटना महिला महाविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किस समाज द्वारा की गई थी? तो ये भी बीपीएससी स्पेशल का क्वेश्चन है और यह है आपका sisters of the apostolic Carmel. तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, यह ईसाई संस्था है और इन्होंने ही स्थापित किया था। ठीक है, तो इस तरह क्वेश्चन बीपीएससी में पूछे गए हैं और आप देख सकते हैं कितने बड़े और कितने कठिन क्वेश्चन हैं। इनमें से किसने 1947 में भारत पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं खींचने के लिए स्थापित की गई दो सीमा आयोगों का नेतृत्व किया था? तो दो सीमा आयोग जो बनाया गया था, आप इस मैप के थ्रू देख सकते हैं। एक सीमा आयोग बनाया गया था पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के पंजाब वाले क्षेत्र के लिए, और एक सीमा आयोग बनाया गया था बंगाल वाले क्षेत्र के लिए। दो सीमा आयोग बने थे और ये रेड क्लिफ इसके अध्यक्ष थे। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। तो पूर्वी बंगाल, पश्चिमी बंगाल को अलग करने के लिए सीमा आयोग बना था और पंजाब को अलग करने के लिए सीमा आयोग बनाया गया था। तो दो सीमा आयोग का अध्यक्ष कौन था? रेड क्लिफ थे। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट है, किसने बंगाल में महलवारी बंदोबस्त प्रणाली की शुरुआत की थी? तो बंगाल में महलवाड़ी का मतलब होता है, याद रखिएगा, गांव। महल का मतलब होता है गांव। जब पूरे गांव पर जो है, जो है कर लगाया जाता था तो उसे हम क्या, उसे हम महलवाड़ी व्यवस्था कहते हैं। और महलवाड़ी व्यवस्था को लागू करने का काम किसने किया था? तो मैकेंजी ने किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1940 में विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह सत्याग्रह में जो है कहाँ से आरंभ किया था? तो विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह पहला चुना गया था गांधी द्वारा, और इन्होंने जो है व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत कहाँ से की थी? तो यह है पवनार महाराष्ट्र से की थी, ठीक है। और याद रखिएगा व्यक्तिगत सत्याग्रह को दिल्ली चलो सत्याग्रह भी कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, 1918 में मांटफोर्ड सुधारों पर कांग्रेस ने एक महत्वपूर्ण रुख अपनाया, जिसके कारण पुराने उदारवादी अवशेष सफरू जय जय और सब अवशेष मतलब नेता, तो यहाँ नेता का बात हो रहा है, तो सफरू जयकर और चिंतामणि टूट गए, जिन्होंने गठन किसका किया? तो इन्होंने ये सब क्या हुआ, कांग्रेस से अलग हो गए। 1917 में अलग, 1918 में अलग हुए थे मांटेगु सुधारों के समय, इन्होंने अलग होकर के एक नई पार्टी बना लिया था। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा C, Indian National Liberal Federation बना लिया था इन तीन लोगों ने मिल करके, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे बीपीएससी में पूछे गए हैं। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन निम्नलिखित में से किसके लिए भारत भेजा गया था? अब देखिए आप कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और ये जो है कैबिनेट मिशन कब आया था? तो मार्च 1946 में आया था। और कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य थे, Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और ए बी अलेक्जेंडर थे। और इन्होंने क्या प्रावधान भारत में लेकर के आए थे? पहला ऑप्शन है एक राष्ट्रीय, ठीक है, एक राष्ट्रीय सरकार की स्थापना के लिए। दूसरा, सत्ता के हस्तांतरण के लिए एक संवैधानिक व्यवस्था तैयार करने के लिए, पाकिस्तान के लिए जिन्ना की मांग के ब्यौरे पर काम करने के लिए। तो तीसरा तो बिल्कुल नहीं होगा, तो ये एक ऑप्शन कट गया। एक राष्ट्रीय सरकार की स्थापना के लिए ये भी कट गया, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सत्ता के हस्तांतरण के लिए एक संवैधानिक व्यवस्था तैयार करने के लिए इन्होंने काम किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। तो इस तरह के बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं। नेक्स्ट है, इनमें से किसने हुमायूं को यह प्रस्ताव दिया था कि यदि उसे बंगाल पर अधिकार करने दिया गया तो वह बिहार को समर्पित कर देगा और 10 लाख दी, दिनार की वार्षिक श्रद्धांजलि अर्पित करेगा। यह हुमायूं को किसने प्रस्ताव भेजा था? तो शेर खां ने दिया था। इसी को बाद में शेर शाह सूरी कहते हैं, तो इसका नाम शेर खां था उस समय, और इसी ने हुमायूं को पराजित करके दिल्ली पर कब्जा भी किया था। याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, चौसा के युद्ध में और कन्नौज के युद्ध में शेरशाह ने पराजित करके हुमायूं को दिल्ली पर कब्जा किया था। तो यह प्रस्ताव किसने दिया था? तो उस समय इसका नाम शेर खां था, तो शेर खां ने दिया था, जिसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय किनके द्वारा स्थापित किया गया? यह क्वेश्चन बहुत बार बीपीएससी में आ चुका है, धर्मपाल के द्वारा। और विक्रमशिला विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म के महायान की पढ़ाई होती थी, और ये जो है याद रखिएगा आज वर्तमान में भागलपुर में स्थित था, तो इसका आंसर हो जाएगा ए।
नेक्स्ट है, इनमें से बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो इसमें इनमें से बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? सर जेम्स डेविड जो है सिप्टन। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, next Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscences के लेखक कौन है? ये ये किताब लिखी गई है बिहार पर महात्मा गांधी के आंदोलन को लेकर के, और ये किताब कौन लिखा है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर कौन सा है? तो बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर पूछा गया है, तो इसका जो आंसर है वो है आपको याद रखिएगा पादरी की हवेली। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिवंगत अभिनेता कुदुम लाल गांगुली, जिन्हें उनके पंचीय नाम अशोक कुमार से भी जाना जाता है, का जन्म बिहार के निम्नलिखित में से किस शहर में हुआ है? ठीक है, ये भी इतिहास का ही क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाएगा भागलपुर। तो ये चौंतीस क्वेश्चन बीपीएससी 68 में आए थे, तो इनको क्वेश्चन को देखना बहुत जरूरी है, तभी हम 68 के क्वेश्चन को जब देखेंगे उसी बेस पे हम अपनी तैयारी कर सकते हैं और 69 बीपीएससी की तैयारी और अपनी स्ट्रांग कर सकते हैं कि क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं। क्वेश्चन आप पूरा देखिएगा, किसी क्वेश्चन में कोई किसी आंसर में कोई डाउट हो तो कमेंट करके आप पूछेगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.